आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे differencebetweenrhizopusandmucor। दोनों ही फंजाई हैं, लेकिन दोनों के बीच में बहुत सारा डिफरेंस है। फर्स्ट डिफरेंस है, जो rhizopus की माइसीलियम है ये तीन टाइप की हाइफी में डिफरेंशिएट होती है, स्टोलन्स, राइजोइड्स एंड स्पोरेंजियोफोर्स। ये डायग्राम है rhizopus का। ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, इन्हें बोलते हैं स्पोरेंजियोफोर्स। और ये है स्टोलन। स्टोलन इंटरनोड की तरह वर्क करती है। ये एक नोड है, ये इंटरनोड है एंड ये नोड है। ठीक है, तो जो स्टोलन है वो इंटरनोड की तरह वर्क करती है। उसके बाद ये है राइजोइड्स। mucor में क्या होता है? mucor में माइसीलियम केवल एक ही हाइफी में डिफ्रेंशिएट होती है, जिसे बोलते हैं स्पोरेंजियोफोर। ठीक है, ये डायग्राम है mucor का। ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है स्पोरेंजियोफोर। इसमें कोई स्टोलन नहीं होता, इसमें कोई राइजोइड नहीं होता। ये जो है सिर्फ इसे माइसीलियम ही बोलते हैं। सेकंड है, rhizopus में राइजोइड्स प्रेजेंट होते हैं, जबकि mucor में राइजोइड्स एब्सेंट होते हैं। थर्ड डिफरेंस है, rhizopus में फूड मटेरियल राइजोइड्स के थ्रू एब्जॉर्ब किए जाते हैं, जबकि mucor में राइजोइड्स एब्सेंट होते हैं। इसमें सिर्फ माइसीलियम ही होती है, इसलिए जो फूड मटेरियल है वो माइसीलियम सरफेस के थ्रू ही एब्जॉर्ब किया जाता है। फोर्थ डिफरेंस है, rhizopus में जो ये स्पोरेंजियोफोर्स हैं ये राइजोइड्स के बिल्कुल ऑपोजिट साइड से निकलते हैं। देखो ये राइजोइड है और ये स्पोरेंजियोफोर्स हैं, लेकिन mucor में राइजोइड्स एब्सेंट होते हैं, इसमें सिर्फ माइसीलियम होती है। तो mucor में जो स्पोरेंजियोफोर्स हैं ये माइसीलियम के किसी भी पॉइंट से निकल सकते हैं। फिफ्थ डिफरेंस है, rhizopus में जो स्पोर्स हैं वो विंड के थ्रू इजीली डिसेमिनेटेड हो जाते हैं, जबकि mucor में स्पोर्स विंड के थ्रू इजीली डिसेमिनेटेड नहीं होते। सिक्स्थ डिफरेंस है, rhizopus में जो रिडक्शन डिवीजन होती है वो जाइगोस्पोर के रेस्ट मोड में जाने के बाद होती है, लेकिन mucor में जो रिडक्शन डिवीजन होती है वो जाइगोस्पोर के रेस्ट मोड में जाने से पहले होती है।